हेलो एवरीवन, स्वागत है एक बार फिर हमारी CA Final Audit Revision Series का, जिसमें नए चैप्टर्स के रिवीजन हम लोग पहले ले रहे हैं। 800, 805 कंप्लीट किया, अब SA 810 which is chapter number 8। Drone chart से रिवाइज कर रहे हैं। कहाँ से मिलेंगे ड्रोन चार्ट्स? लिंक डिस्क्रिप्शन में। इन वीडियोस के साथ साथ अब टेलीग्राम जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पे इसके एमसीक्यूज जो रिवीजन मैंने लिया है जिस चैप्टर का, उस चैप्टर से रिलेटेड एमसीक्यूज कुछ प्रैक्टिस करने के लिए विद आंसर्स आपको टेलीग्राम में मिलेंगे। आप चाहे तो रिवीजन सुनने के बाद वो भी प्रैक्टिस कर सकते हो। तो वंस फॉर ऑल आपका पूरा रिवीजन के साथ एमसीक्यू का डिस्कशन भी कंप्लीट हो जाएगा। क्वेश्चन आंसर्स इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल के हमने पास्ट रिविजन में कवर किए एंड uh, कुछ अगर क्रिटिकल होंगे तो हम उसको कवर करेंगे। SA 810 बहुत ही सिंपल सा स्टैंडर्ड है, engagements to report on summary financial statement. Number one, अगर आप कंप्लीट फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के ऑडिटर हैं और जिस कंपनी का आप ऑडिट कर रहे हैं वो उन कंप्लीट फाइनेंशियल स्टेटमेंट की एक समरी भी प्रेजेंट करती है और वो आपसे कहती है कि मेरी उस समरी का भी आप ऑडिट कर दीजिए, तो ऐसी एंगेजमेंट आप कब एक्सेप्ट कर सकते हो और एक्सेप्ट करने पे आपकी रिपोर्ट कैसी होगी, क्या प्रोसीजर्स लगाना होंगे और रिपोर्ट क्या मॉडिफाई करना पड़ेगी या कुछ एक्स्ट्रा डिस्क्लोजर्स देना पड़ेंगे, इस स्टैंडर्ड में डिस्कस किया गया है। अरे सर, कोई समरी क्यों बनाएगा? हो सकता है कि सेबी अलाउ कर देगी भाई लिस्टेड कंपनी को एनुअल रिपोर्ट अपनी बनानी है तो फिजिकल कॉपी सर्कुलेट करने की कोई रिक्वायरमेंट है तो आप समरी सर्कुलेट कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, और कोई मांगे तो उसे डिटेल्ड दे देना। ऐसा हुआ करता था एक समय पर, क्योंकि डिटेल्ड इतनी बड़ी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की रिक्वायरमेंट शायद सबको होगी नहीं और मांगने पे तो हम कंप्लीट दे ही रहे। अब समरी जैसी बनाने की बात आई, ऑब्वियस सी बात है मैनेजमेंट हो सकता है उसमें अपने फेवर की इंफॉर्मेशन की डिटेल पूरी दे और जो उसके फेवरेबल अनफेवरेबल इंफॉर्मेशन है उसे कहीं ना कहीं समरी कह के उसे वहां पे इनकॉर्पोरेट करने से बच जाए। भाई देखिए, आपके आईसीआई का पूरा मॉड्यूल है, उसकी समरी है, ड्रोन चार्ट है। नहीं नहीं नहीं, ये समरी नहीं है, उसका पूरा कंटेंट प्रेजेंटेड है। बट सीधी सी बात है, अगर उसकी समरी यहाँ पर बनाई जा रही है और अगर ये समरी में उसकी कोई भी काम की इंफॉर्मेशन मिसिंग हुई तो definitely you will not be relying on these charts. Same इसी लॉजिक से कंप्लीट फाइनेंशियल स्टेटमेंट के ऊपर बेस्ड समराइज स्टेटमेंट अगर प्रॉपर डिटेल्स शामिल नहीं करेंगे then in that case user को वो एक गलत इंफॉर्मेशन इंटरप्रिटेशन दे सकते हैं। तो इस बैकग्राउंड के साथ अगर आपको ये असाइनमेंट मिला है तो आपको कैसे हैंडल करना है, ये स्पेशल नेचर का असाइनमेंट है, इसलिए 800 सीरीज एप्लीकेबल है और SA 810 इसकी बात करता है।
So first and foremost the scope of the standard is कि कंप्लीट फाइनेंशियल स्टेटमेंट से डिराइव करके समरी बनाई गई है, उसका ऑडिट इस SA के अनुसार होगा और ये सेम ऑडिटर ही करेगा, किसी और ऑडिटर को अपॉइंट नहीं कर सकते। तो अगर कंप्लीट फाइनेंशियल स्टेटमेंट के आप ऑडिटर नहीं है तो आप समरी का ऑडिट असाइनमेंट एक्सेप्ट नहीं कर सकते। किसी भी चीज़ की समरी बनाएंगे तो उसके पीछे एक लॉजिक होगा एज एन अप्लाइड क्राइटेरिया कि समरी में मैं सिर्फ हेडिंग्स या हेडिंग और सब हेडिंग्स यानी लाइन और सब लाइन आइटम यूज करूंगा। डिस्क्लोजर्स क्या मैं जो चेंज हुए हैं पिछले साल से वही दूंगा या सारे दूंगा या मिनिमम दूंगा। तो जो भी क्राइटेरिया है सबसे पहले जिसके बेसिस पे समरी बनाई है, ऑडिटर यही चेक करेगा कि उस क्राइटेरिया के आधार पर समरी सही है या नहीं है। तो इसे बोलते हैं applied criteria for making the summary. Audited financial statement, जिसे मैं कंप्लीट फाइनेंशियल स्टेटमेंट कह रहा था, ये वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है जिससे समरी बनेगी और हिस्टोरिकल फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन से जो हमारे कंप्लीट ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट से हम समराइज्ड फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना रहे हैं उसे समरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट कहा जाएगा। आप ये असाइनमेंट कब एक्सेप्ट करोगे? पहली बात, जब आप कंप्लीट फाइनेंशियल स्टेटमेंट के ऑडिटर हो तभी। आपके पास पर्याप्त नॉलेज होना चाहिए ताकि आप अपनी जिम्मेदारियों का निर्वाह कर सकें और समरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट का स्टैंडर्ड लगा सकें। ऑब्वियसली बात है, ध्यान रखना समरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट में हम कोई sufficient appropriate audit evidence obtain नहीं कर पाएंगे अगर हमने कंप्लीट फाइनेंशियल स्टेटमेंट का ऑडिट नहीं किया है। तो इसके लिए अगर आप कंप्लीट का ऑडिट कर रहे हैं तो ही आप समरी का एक्सेप्टेंस असाइनमेंट का करेंगे। अब समरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट में हमें प्रोसीजर्स क्या लगाना होंगे, उससे पहले कुछ प्री कंडीशंस जो ऑडिट एक्सेप्ट करने से पहले हमें ख्याल रखनी है। ऐसे 210 में क्या कहते थे ऑडिट एक्सेप्ट करने से पहले की क्या प्री कंडीशन है कि क्या फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क एक्सेप्टेबल है, यहाँ पे उसकी जगह audit criteria sorry applied criteria क्या एक्सेप्टेबल है। तो कौन डिसाइड करेगा कि समरी में क्या क्या चीज़ें शामिल होगी या नहीं? ऑब्वियसली बात है मैनेजमेंट जिम्मेदार है और उसे ऐसा समरी बनाना चाहिए which should be a fair presentation of the complete audited financial statement. तो कैसे हम मानेंगे कि उसका क्राइटेरिया फेयर है? ऑब्वियसली बात है ये तो डिपेंड करेगा नेचर ऑफ एंटिटी पे। हो सकता है कि आपकी एंटिटी लिस्टेड है तो उसमें सेबी के कोई नॉर्म्स प्रिस्क्राइब्ड है, समरी कैसे बनाना है। Purpose of summary financial statement, अगर आप जनरल पर्पस बना रहे हैं तो ऑब्वियसली लेवल ऑफ डिटेल्स अलग शामिल होगी in comparison to special purpose. Intended user आपका कौन है? जनरल यूजर है तो आपको उस हिसाब से सारी इंफॉर्मेशन रखना है। स्पेसिफिक यूजर्स है let's say bank loan के लिए, तो हो सकता है कि आप कुछ चीज़ों की इंफॉर्मेशन ज़्यादा डिटेल कुछ की कम रखेंगे। ओवरऑल आपका अप्लाइड क्राइटेरिया मिसलीडिंग नहीं होना चाहिए इन एनी सर्कमस्टांस। इसके बेसिस पे आप देखिए क्या क्राइटेरिया एक्सेप्टेबल है। अगर क्राइटेरिया किसी लॉ रेगुलेशन या कोई रेगुलेटरी बॉडी जैसे सेबी आरबीआई द्वारा गिवन है तो नॉर्मली आप उसे एक्सेप्टेबल मान लीजिए। तो लॉ रेगुलेशन या ऑथराइज्ड स्टैंडर्ड सेटिंग ऑर्गेनाइजेशन जैसे आई सी आई, आई एफ आर एस की बॉडी, आई ए एस बी, इन्होंने किसी ने दिया है तो, या लॉ और रेगुलेशन। पर अगर ऐसा कोई क्राइटेरिया एग्जिस्ट नहीं करता है तो फिर मैनेजमेंट ने क्राइटेरिया डेवलप किया होगा जिसे आप इन चार फैक्टर्स के बेसिस पे असेस करोगे। ये इंपॉर्टेंट है, factors to assess whether the applied criteria is acceptable और नॉट। हमें क्या करना है, सबसे पहले मैनेजमेंट से एक रिटन अग्रीमेंट लेना है। किस चीज़ के बारे में, तो प्री कंडीशंस में अपन लेते हैं, भैया आप एक्नॉलेज करते हो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी प्रिपरेशन की और हमें सारी इन्फॉर्मेशन देने की। तो acknowledges and understand its responsibility to prepare summary, number one, and number two, to make audited financial statement available to intended user. Summary की एक बेसिक कंडीशन है जिसे कहीं ना कहीं समरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट में भी और में भी ज़रूरत पड़े तो ऑडिटर की रिपोर्ट में लिखना होगा कि अगर आपको डिटेल्ड कंप्लीट फाइनेंशियल स्टेटमेंट चाहिए तो वो कहाँ मिलेंगे। And finally to include an auditor's report, to include auditor's report in summary financial statement. तो आप समरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट जहाँ सर्कुलेट करेंगे, अगर वो लिखेंगे कि ऑडिटेड है तो हमारी साथ में ऑडिट रिपोर्ट भी जाए। सर अगर कभी लॉ और रेगुलेशन प्रोहिबिट कर दे कि नहीं डिटेल फाइनेंशियल स्टेटमेंट देना ही नहीं है, समरी ही देना है, तो ऑब्वियस सी बात है कि फिर उस केस में लॉ और रेगुलेशन ने क्राइटेरिया बनाया होगा समरी कैसे बनेगी, और फिर हम उसका पालन करेंगे। ऐसी सिचुएशन में अगर ऑडिटर को लगता है कि अप्लाइड क्राइटेरिया एक्सेप्टेबल है, वो एंगेजमेंट एक्सेप्ट कर ले, इसका पॉइंट इनफैक्ट इससे भी रिलेट करता है। अनएक्सेप्टेबल है तो आप नहीं करोगे unless and until it is required by any law or regulation. Then you have to agree with management on the form of opinion which is to be expressed. Do we have to express an opinion of this is a fair presentation of summary or only that the summary has been prepared as per such and such law and regulation, यानी compliance या fair presentation framework. ये आपकी प्री कंडीशंस है फॉर एक्सेप्टिंग दी ऑडिट। <clears throat> अब प्रोसीजर्स क्या लगेंगे, तो सबसे पहले हमें क्या देखना है कि summary financial statement as per applied criteria prepared है और वो एडिक्वेटली डिस्क्लोज करती है इस बात को कि ये समरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, ये कौन से ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट से बनाई गई है और क्या क्राइटेरिया के बेसिस पे समराइजेशन किया गया। तो समरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कहीं लिखा हुआ होगा कि the summary financial statement are prepared based on the audited standalone या consolidated financial statement of such and such entity for so and so date or period. Then, uh, these are prepared on the criteria that all the line subline items which are part of the face of the balance sheet have been incorporated with important relevant notes which represents changes in policy or material significant events. ऐसा कुछ।
तो आप सबसे पहले देखिए ये सब डिस्क्लोज्ड है, नंबर वन। फिर आप देखो क्राइटेरिया के अनुसार बनाया गया है, और अल्टीमेटली क्राइटेरिया के अनुसार बना के क्या इन्फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा एग्रीगेट तो नहीं करती गई है, तो लेवल ऑफ एग्रीगेशन अप्रोप्रिएट है या नहीं। इसका मतलब यह है कि भाई टैक्सेस और पेनल्टी को साथ में मिला के तो नहीं दिखा दिया है, इतना बाइफर्केशन होना चाहिए। इनफैक्ट आप देखेंगे तो इंडेस डिफाइन करता है मटीरियलिटी क्या है, तो इन्फॉर्मेशन को माना जाएगा अगर वो यूज़र के डिसीजन को अफेक्ट कर सके तो मटीरियल है। आपको ध्यान रखना है कि ऐसी इन्फॉर्मेशन को आप ऑब्सक्योर नहीं करेंगे। ऑब्सक्योर का मतलब क्या होता है, आप उसे दो डिसिमिलर इन्फॉर्मेशन को एक साथ प्रेजेंट ना करें या सिमिलर इन्फॉर्मेशन को अलग अलग ना करें, मटीरियल इमटीरियल को साथ में ना करें। तो ये सारी चीज़ें आपको एग्रीगेशन लेवल पे देखना होगी कि कुछ गड़बड़ तो नहीं। अब summary financial statement audited financial statement के साथ अगर नहीं जा रहे, अलग से जा रहे <clears throat> तो एक तो क्या हो सकता है भैया बैंक के लिए लोन के लिए अप्लाई किया तो उन्होंने बोला यार कंप्लीट के साथ एक समरी दे दो, हमको ईजी रहता है, तो हम दोनों सबमिट करेंगे। पर ऐसा नहीं हो रहा है, सपोज मैं अपने शेयर होल्डर्स को सिर्फ समरी भेज रहा हूँ और कंप्लीट नहीं भेज रहा हूँ, तो हमें इवैल्यूएट करना है कि क्या उसमें साफ साफ बताया गया है कि ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट कहाँ से मिलेंगे। ऑब्वियस सी बात है भैया, हम जानना चाहेंगे कि भैया हमारे ऑडिटेड कहाँ पर मिल रहे हैं वो बता दीजिए। Plus law regulation specifies audited financial statement need not be made available as you were discussing earlier to intended user and establishes criteria for summary financial statement. तो सिंपल सी बात है, <clears throat> समरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट जा रहे हैं तो आपको ये इंश्योर करना है कि यूजर को कंप्लीट मिले, अनलेस लॉ ने मना किया हो, और लॉ ने मना किया है तो हमें बताना पड़ेगा लॉ ने मना किया है और लॉ ने क्या क्राइटेरिया दिया है उसके बेसिस पे ही समरी बनी होगी। बाकी प्रोसीजर में क्या लगाएंगे, तो एक बार आपने क्या देख लिया, समरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कुछ डिस्क्लोजर आना चाहिए, क्राइटेरिया सही होना चाहिए, एग्रीगेशन सही होना चाहिए, ये बताया जाना चाहिए कि समरी आपको कहाँ कंप्लीट फाइनेंशियल स्टेटमेंट कहाँ से मिलेंगे। अब आप प्रोसीजर क्या करोगे, तो बस आप देखोगे कंप्लीट में जो जो डेटा दिया है उसके बेसिस पे समरी प्रिपेयर की गई है या नहीं, यानी सारे फिगर्स क्रॉस मैच रिलेट होना चाहिए। ऐसी हरकत आप लोगों ने ऑफिसेज में करी होगी जब आपने आईटीआर अगर कभी भरे हो ऑफिस में, तो आप देखते हैं आईटीआर में जो फॉर्मेट होता है रिपोर्टिंग का, जिसमें आपको पी एंड एल रिप्रोड्यूस करना पड़ता है, उसकी इन्फॉर्मेशन जब आप देते हो तो सेम जो आप पी एंड एल के हेड्स यूज़ करते हो वैसे हेड्स सेम नहीं होते, आपको वो इनकम टैक्स के फॉर्मेट के हिसाब से उसकी ग्रुपिंग करना पड़ती है। तो वहाँ पे एक्सपेंसेस की ग्रुपिंग अलग तरह से हो सकता है पी एंड एल में, आप ज़्यादा तरह से उसको डिस्क्लोज कर रहे हैं। तो ऑब्वियस सी बात है लॉ की रिक्वायरमेंट है तो आपको उसके हिसाब से डिस्क्लोजर देना है। तो कौन से खर्चों में कौन से खर्चे क्लब हुए ये रिकैलकुलेट करके दोनों फिगर्स आपस में मैच होना चाहिए। चलिए <clears throat> इन सब के बाद में evaluate whether audited financial statement made available to intended users of summary financial statement without any undue difficulty unless law requires so. तो नॉर्मली आप बताओ आप कंप्लीट फाइनेंशियल स्टेटमेंट कैसे अवेलेबल कराओगे यूजर को? सर बहुत सिंपल सी बात है, या तो समरी में ही लिख दें यहाँ अवेलेबल है, या वेबसाइट पर डाल दे उसका रेफरेंस दे दे, या लिख दे कि यहाँ पे आप मेल करेंगे तो आपको मेल कर दिए जाएंगे या कुरियर कर दिए जाएंगे। तो ये समरी में ही क्लियरली डिस्क्राइब्ड होना चाहिए कहाँ से मिलेंगे। कई बार पब्लिक रिकॉर्ड में अवेलेबल हो सकते हैं एज एन एमसीए की साइड पे या सेबी की साइड पे अगर लिस्टेड एंटिटी है तो, जो भी है मैनेजमेंट को प्रोसेस बता देना चाहिए। यहाँ तक का कॉमन डिस्कशन था। अब कुछ बहुत इंपॉर्टेंट बात है। नंबर वन, ओपिनियन कैसा दूंगा सर मैं समरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट में जब मैं ऑडिट रिपोर्ट बनाऊंगा, क्योंकि है तो ये ऐसे तो ऑडिट रिपोर्ट बनेगी। हमें सिंपली लिखना है summary financial statement are consistent in all material respect with audited financial statement and prepared as per the applied criteria. और फेयर प्रेजेंटेशन फ्रेमवर्क है तो it represents a fair summary of audited financial statement as per the applied criteria. तो कंप्लायंस फ्रेमवर्क या फेयर प्रेजेंटेशन फ्रेमवर्क। नेक्स्ट सर, कभी लॉ ने कोई और वर्डिंग दी है तो, तो इससे रिलेटेड है, ठीक है, पर उस वर्डिंग के लिए अगर कोई एक्स्ट्रा प्रोसीजर आपको लगाने की ज़रूरत है तो आप लगा लीजिए, अगर लॉ में उसमें कोई अलग लेवल का इंश्योरेंस मांगा गया है तो। बट अगर आपको लगता है कि जो लॉ की वर्डिंग है उससे इंटेंडेड यूज़र मिसअंडरस्टैंड कर जाएगा, तो लॉ की वर्डिंग पढ़ के हो सकता है इंटेंडेड यूज़र को लगे ये समरी कंप्लीट फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, तो ऐसे केस में हम एडिशनल एक्सप्लेनेशन अपनी रिपोर्ट में शामिल करेंगे ताकि ये मिसअंडरस्टैंडिंग पैदा ना हो। ऐसा हो सके तो कोई दिक्कत नहीं है, नहीं है तो फिर हम ऑडिट एक्सेप्ट ही नहीं करेंगे अनलेस एंड अनटिल लॉ की रिक्वायरमेंट है। अब लॉ की रिक्वायरमेंट है, रिपोर्ट ऐसी बनेगी और उसमें कोई चेंज करने की भी गुंजाइश नहीं है, और अब लॉ की रिक्वायरमेंट है तो एक्सेप्ट तो करना ही पड़ेगा। तो ऐसे केस में हम हमारी रिपोर्ट में कहीं पर भी ये नहीं लिखेंगे कि हमारा ये समरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट का ऑडिट का एंगेजमेंट एज पर SA 810 हुआ है। नॉर्मली ये सारे स्पेशलाइज्ड ऑडिट में इस तरह की रिक्वायरमेंट आपको मिलेगी। एक बड़ा इंपॉर्टेंट मैटर, समरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट की जो डेट होगी वो डेफिनेटली आपके कंप्लीट फाइनेंशियल स्टेटमेंट की डेट के आगे की डेट होगी। नो प्रॉब्लम, आप अपनी रिपोर्ट में साफ साफ लिख सकते हो कि हमने subsequent events between the date of final financial statement और complete audited financial statement and summary financial statement के बीच की सबसीक्वेंट इवेंट्स को हमने चेक नहीं किया है। ऑडिट रिपोर्ट में क्या क्या चीजें आएंगी? टाइटल इंडिपेंडेंट ऑडिटर्स रिपोर्ट ही होगा, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। एड्रेसी अपॉइंटिंग अथॉरिटी हो सकती है यूजुअली, वो डिपेंड करेगा। स्टार्ट कैसे करोगे आप बताओगे ये समरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, सबका टाइटल दोगे। फिर आप आइडेंटिफाई करोगे ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट, उस पर आपकी ऑडिट रिपोर्ट कौन सी तारीख की है, और where audited financial statement contains Unmodified opinion, you will have to express unmodified opinion. लेकिन अगर उसमें मॉडिफाइड ओपिनियन एक्सप्रेस्ड है तो क्या होगा, उसके बारे में आगे बात करेंगे। Date of summary financial statement, अगर वो लेटर डेट पर है कंप्लीट फाइनेंशियल स्टेटमेंट से, तो फैक्ट कि हमने सब्सिक्वेंट इवेंट्स चेक नहीं किए। साफ तौर पे ये समझा देना कि समरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट में सारे डिस्क्लोजर नहीं है जो ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट में होते हैं, इसलिए इसे पढ़ना is not a substitute for reading the audited financial statement. Banana management की जिम्मेदारी है, हमारा काम इस SA के अनुसार प्रोसीजर लगा के रिपोर्ट देना है, और ओपिनियन ये जो अभी यहाँ पे हमने डिस्कस किया था, signature, date of report, place signature के सारे नॉर्मल जो पॉइंट्स हैं वही जो यूजुअली हर जगह होते हैं। ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट के ऑडिटर की रिपोर्ट अगर मॉडिफाइड है तो ये अनिवार्य है कि समरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट की रिपोर्ट में हम वो मॉडिफिकेशन यहाँ पर रिपीट करेंगे और ये लिखेंगे कि हमारे ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट में ये ओपिनियन दिया गया है। कब? जब आपकी रिपोर्ट में मॉडिफाइड ओपिनियन है, which could be disclaimer, adverse या क्वालिफाइड, तो उसे रिपीट समरी में करना कंपलसरी है। नहीं तो क्या होगा, मॉडिफाइड ओपिनियन के केस में लोग समरी बनवाएंगे, उसके ऑडिटर की बोलेंगे समरी तो हमने सही बनवाई है, तो समरी सही है तो आपको रिपोर्ट मॉडिफाई करने की ज़रूरत नहीं है, तो आप अनमॉडिफाइड रिपोर्ट दे दो, लोगों के पास वो जाएगी, लोगों को मालूम ही नहीं पड़ेगा कि इसमें मेन फाइनेंशियल स्टेटमेंट में ही गड़बड़ थी। तो लॉजिकल सी बात है। तो अगर कोई qualified opinion emphasis of matter या अदर मैटर पैराग्राफ है, मॉडिफाइड ओपिनियन नहीं, क्वालिफाइड ईओएम या ओएम, तो क्या बच गया, एडवर्स या डिस्क्लेमर। पहले ये देखते हैं, अगर इनमें से कुछ है तो आपकी रिपोर्ट में साफ साफ आपको अपनी रिपोर्ट में बोलना होगा कि ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट में इस तरह का ओपिनियन है, और आपको वो ओपिनियन या ईओएम पैरा या ओएम पैरा बताना है, उसका बेसिस ऑफ ओपिनियन पैरा देना है, और उसका समरी पे कोई इंपैक्ट है तो वो भी देना है। लेकिन एडवर्स और डिस्क्लेमर अगर आपके ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट में ओपिनियन है तो फिर ऐसे कारण से आप समरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट पर ओपिनियन नहीं दे सकते। <clears throat> तो अगर ट्रू एंड फेयर व्यू नहीं है ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट में तो आप समरी में ये नहीं लिखोगे ट्रू एंड फेयर व्यू नहीं है समरी में, आप ये लिखोगे कि क्योंकि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में ट्रू एंड फेयर व्यू नहीं है इसलिए हम इसकी समरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पे ओपिनियन नहीं दे सकते। तो फिर सर ऑडिटर को अपॉइंट करके फ़ायदा ही क्या हुआ? ऑब्वियसली बात है, लॉ की रिक्वायरमेंट है तो करना पड़ेगा समरी के लिए अपॉइंट। नेक्स्ट, ऐसा भी हो सकता है ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्लेन है, क्लीन है, क्लियर है, बट उसकी जो समरी बनाई है वो आपने एज पर अप्लाइड क्राइटेरिया या प्रॉपर डिस्क्लोजर के साथ नहीं बनाई है। ऐसे केस में आपको एडवर्स ओपिनियन देना पड़ेगा। यहाँ अलग अलग टाइप और वैरायटी नहीं है कि आप क्वालिफाइड एडवर्स डिस्क्लेमर दे सकते हो, सिंपल एडवर्स ओपिनियन आएगा that summary is not representative of the audited financial statement.
अगर आपको इसका यूजेज रिस्ट्रिक्ट करना है तो आप उसे रिपोर्ट में मेंशन कर सकते हो। कंपेरेटिव्स अगर आपके ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट में है और समरी में नहीं है तो आपको देखना है कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है। अगर आपको लगता है कि ये अनरीजनेबल है, क्यों? क्योंकि हो सकता है comparatives are important because of certain changes in accounting policy, restatement, तो उस केस में आप देखोगे कि क्या रिपोर्ट मॉडिफाई यानी एडवर्स करने की ज़रूरत है क्या, क्यों किया है, रीजन क्या है। <clears throat> इनकेस अगर समरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट आपने जिसके ऊपर रिपोर्ट दे रहे हो उसके कंपेरेटिव्स ऑडिटेड ही नहीं है या किसी और ने ऑडिट किया है, तो SA 710 की रिक्वायरमेंट एप्लीकेबल होगी। SA 700 में बात की जाती है सप्लीमेंट्री इंफॉर्मेशन। सप्लीमेंट्री इंफॉर्मेशन का मतलब होता है एनुअल रिपोर्ट में फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ऑडिट रिपोर्ट के अलावा डायरेक्टर रिपोर्ट वगैरह बहुत सारी चीज़ें जाती है। ऐसा कोई स्टेटमेंट अगर उसमें आ गया जिसे देख के ऐसा लगे कि यार ये भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट का पार्ट है, जैसे कि कंपनी ने एक फंड फ्लो स्टेटमेंट दे दिया जो कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट का पार्ट नहीं होता है, तो आप उसे साफ तौर पे ऐसे एनुअल रिपोर्ट में बताओ कि यूजर को समझ में आ जाए कि इसका ऑडिट नहीं किया है हमने। पर अगर मैनेजमेंट उसे जान करके कैश फ्लो स्टेटमेंट के साथ लगा के दे रहा है एनुअल रिपोर्ट में ताकि लोगों को लगे ये भी ऑडिटेड है, तो SA 700 जो कहता है वही ये 810 कहता है कि हम सप्लीमेंट्री मैनेजमेंट को बोलेंगे अलग रखो समरी से क्योंकि हमने इसका ऑडिट किया नहीं है, नहीं माने तो फिर हम ध्यान देंगे कि कैसे हम रिपोर्ट में स्पेसिफिकली क्या करें, उस चीज़ को मेंशन करें कि ये सप्लीमेंट्री इंफॉर्मेशन दी गई है समरी में जिसका हमने ऑडिट नहीं किया। सिमिलरली SA 720 बोलता है कोई भी अदर इंफॉर्मेशन एनुअल रिपोर्ट में जा रही है उसे रीड करो, कुछ मटेरियल इनकंसिस्टेंसी या मिसस्टेटमेंट पता पड़ते तो उसका इम्पैक्ट अपनी रिपोर्ट पे दो, समरी पे भी ये रूल एप्लीकेबल होगा। एंड देन ऑडिटर्स एसोसिएशन, <clears throat> ये इंपॉर्टेंट है कि समरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स मैं तभी ऑडिट करूंगा जब मैं ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट को ऑडिट कर रहा हूं। अब entity plans to state that auditor reported on summary financial statement but does not wants to include the auditor's report. यानी हमारी पूरी समरी की रिपोर्ट नहीं जा रही है पर मैनेजमेंट समरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट में लिख रहा है ऑडिटेड समरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट। हम बोलेंगे मैनेजमेंट को बॉस ऐसा मत करिए, प्लीज़ इसे इंक्लूड करो। अगर वो मना करता है तो फिर हम देखेंगे कि हम क्या एक्शंस लें ताकि हम अपने आप को डिसएसोसिएट कर सके, क्योंकि हमारी प्री कंडीशन थी कि समरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट के साथ हमारी ऑडिट रिपोर्ट जाएगी। सपोज हमें ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने के लिए अपॉइंट किया है, लेकिन समरी का ऑडिट हमें करने के लिए अपॉइंट नहीं किया, और एंटिटी एक स्टेटमेंट देना चाहती है कि summary financial statement audited financial statement से डिराइव्ड है, ताकि लोगों को ये कंफ्यूज करे कि भाई समरी भी ऑडिटेड है। अगर ऑडिटर संतुष्ट है ये reference in the context of audit report and audited financial statement ऐसा इंप्रेशन नहीं दे रहा कि समरी का ऑडिट हुआ है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर अगर ऐसा लग रहा है कि हम इनडायरेक्टली बताना चाह रहे हैं कि भैया समरी ऑडिटेड है, जबकि समरी का हमसे ऑडिट कराया नहीं है, तो हम मैनेजमेंट को बोलेंगे ऐसा ना करे। अगर वो मना कर दे तो हम बोलेंगे हम उससे अग्री नहीं करते हैं, और उस केस में जो हमारे पास ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट का असाइनमेंट है उसके ऊपर हम क्या करेंगे, उसकी रिपोर्ट में या तो हम कोई मेंशन करेंगे रेफरेंस, या देखेंगे कि क्या विड्रॉ करना है, यानी we will take suitable actions to ensure that such a statement is not given. तो ये जो इफ्स एंड बट्स वाली चीज़ है ये फ्लो चार्ट से शायद आप अच्छे से कवर कर पाएंगे। This basically covers up your SA 810। अब देखते हैं आईसीएआई के मॉड्यूल में SA 810 से रिलेटेड क्या क्वेश्चंस है। पहले टेस्ट योर अंडरस्टैंडिंग है। सीए मधुर, क्या मधुर नाम है, is an auditor of a company, has issued audit report dated 15 June. Audit report on summary financial statement derived from such audited financial statement is dated 15 July. Is there any additional reporting responsibility in respect of summary financial statement? Yes, we'll have to mention that इस बीच की 15 जून से 15 जुलाई की इवेंट्स का हमने कोई एडिशनल ऑडिट प्रोसीजर लगाकर ऑडिट नहीं किया है। Consider audit report on financial statement issued by CA Madhur for above said company qualified contains qualified opinion. Can he issue an unmodified opinion on summary financial statement derived from audited financial statement? तो अगर क्वालिफाइड ओपिनियन है या एम्फेसिस ऑफ मैटर है, अदर मैटर है, तो समरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे रिपोर्ट दे सकते हैं। वो रिपोर्ट अनमॉडिफाइड भी हो सकती है अगर वो एक फेयर समरी या वो summary as per applied criteria, sorry in fact as per applied criteria है and it is a fair representation of the audited financial statement. However जो क्वालिफाइड ओपिनियन दिया है हमें वो ओपिनियन, उसका बेसिस फॉर ओपिनियन पैराग्राफ और उसका इम्पैक्ट अगर समरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे कुछ हो रहा है तो वो सब रिपोर्ट करना पड़ेगा। इसके बाद में थ्योरेटिकल क्वेश्चंस में let's see if we have something 810 से related. Okay, why is an auditor of a company? Why are you auditor? He has expressed adverse opinion on audited financial statement. What additional point he has to keep in mind while expressing opinion on summary financial statement derived from such audited financial statement? तो हमें लिखना पड़ेगा कि हम समरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट की रिपोर्ट में स्ट्रेट फॉरवर्ड लिखेंगे कि we are unable to express an opinion because, uh, adverse और डिस्क्लेमर के केस में We have no right to issue an opinion on the summary financial statement. हमें लिखना पड़ेगा कि ऑडिटर की जो रिपोर्ट है वो ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट में एडवर्स ओपिनियन रखती है, उसका बेसिस फॉर ओपिनियन, और इस कारण से इनअप्रोप्रिएट होगा कि हम समरी के ऊपर कोई ओपिनियन दें। Thank you.